कृष्ण अपने रास के लिए जाने जाते थे जीवन का रस शिव ने जो हिमालेक श्वेत्र में रहते थे जब ये सुना तो शिव ने नाविक की पतनी के कपड़े उधार लिए और रास देखने गए ये स्त्रीगुन की सबसे बड़ी तारीफ है आज का दिन खास है आज क्रिष्ण जन्माष्टुमी है क्रिष्ण के बारे में दुनिया में कई गलत सहमिया है पर हमें ये समझना होगा कि उन्होंने छे साल की उम्र तक ही मख़न चुराया था या शायद आट साल की उम्र तक ही सोला की उम्र में जब उनके गुरू संदिपनी ने उन्हें याद दिलाया कि उनके जीवन का उद्देश्य क्या है तो वो तुरंत वरन्दावन से चले गए और कभी वापस नहीं है वो कभी भी अपने रिष्टेदारों या वहां की लड़कियों या लड़कों से मिलने उस इलाके में कभी नहीं गए सब वहीं खत्म हो गया सोला की उम्र में वो चले गए जब वो जा रहे थे आज राधे क्रिश्न कहा जाता है क्रिश्न से पहले राधे आती हैं क्योंकि उनका प्रेम, उनकी अंतरंगता और उनका रोमैंस पूरे भारत की संस्कृती में पूरे उपमहाद्वीप की संस्कृती में कुछ इस तरह समागे कि हम क्रिश्न राधे नहीं कहते हैं हम कहते हैं राधे क्रिश्न पर 16 साल की उम्र में कृष्ट ने राधे को आखरी बार देखा उसके बाद कभी नहीं देखा 16 की उम्र में वो जाते समय बोले वो बोले, ये बांसुरी मैं तुम्हारे लिए बजाता था अब मैं जा रहा हूँ और वापस नहीं आऊँगा तो एक भेट के रूप में तुम जो प्रेम से इतनी सरा बोर हो मैं ये बांसुरी तुम्हें दे रहा हूँ और मैं फिर कभी बांसुरी नहीं बजाओंगा और उन्होंने फिर कभी बांसुरी नहीं बजाई उसके बाद से राधाने बांसुरी बजाई सोला के बाद उन्होंने कभी भासुरी नहीं बजाई सोला से 21 तक वे ब्रमचरी बन कर रहे उन्होंने सन्यास लिया ब्रमचरी बने और जबर्दस साधना की इसके बाद उनका पूरा जीवन राजनी तिक प्रक्रिया और आध्यात्मिक प्रक्रिया का मिलन करवाने के लिए समर्पित्था ये बातें कभी बताई नहीं जाती कि भारत के उत्री मैदानों में उन्होंने एक हजार से जादा आश्रम बनाए क्योंकि वो चाहते थे कि आध्यात्मिक प्रक्रिया एक अलग चीज न रहे बलकि जीवन का ही एक हिस्सा बन जाए जैसे हम जीते हैं यानि हमारा ध्यान करना उतना ही जरूरी है जितना हमारा सुबह ब्रश करना वो चाहते थे कि आध्यात्मिक प्रक्रिया एक दिखावटी चीज़ नहों बलकि जीवन का एक एहम हिस्सा बन जाए खास तोर से देश के उन सारे राजाओं के लिए जो तब अखंड भारत का एक हिस्सा होते थे तो उन्होंने पूरी तरह से समर्पित और प्रतिबद जीवन चीआ पर आम तोर पर लोग सोचते हैं कि उन्होंने बस मखन खाया बांसुरी बजाई और लड़कियों के साथ नाचे नहीं, उनका जीवन ऐसा नहीं था पर ये भी एक जरूरी पहलू था एक बड़ी सुंदर कहानी है आज कृष्ण जन्माष्टमी है तो मुझे एक कहानी सुनानी चाहिए कृष्ण अपने रास के लिए जाने जाते थे रास शब्द का मतलब है रस ज्यादा तर लोगों के जीवन में सबसे बड़ी समस्या ये है कि उनमें रस नहीं है बलकि हॉर्मोन है उनमें जीवन का रस नहीं है यानि जीवन ही नहीं है जीवन की तीवरता नहीं है तो रास यानि जीवन का रस शरीर का नहीं है बलकि जीवन का क्योंकि शरीर के रस कम जादा होते रहते हैं वो समय समय पर बदलते रहते हैं पर वो बात कर रहे हैं जीवन के रस की तो पूर्णिमा की रात की नृत्य को रास कहते थे क्योंकि वो जीवन के रस से भरा हुआ होता था वो रात की हॉर्मोनल पार्टी नहीं होती थी, न तो वो शराबियों की पार्टी थी, वो कामक लोगों की पार्टी नहीं थी, ये उनकी पार्टी होती थी जो जीवन के आनंद से भरपूर थे, तो उसे रास कहा जाता था ये रास मशहूर हो गया, जिन्होंने उनमें हिस्सा लिया या देखा, उनकी वज़े से रास की बातें पहलने लगी शिवने, जो हेमालेक शित्र में रहते थे, इसकी बारे में सुना, कि यमुना के तटों पर कुछ अद्भुत हो रहा है तो वो देखना चाहते थे, क्योंकि वो रास करने वालों में से नहीं हैं, वो तांड़व करते हैं आखें बंध हों तो उन्हें आसपास का कुछ पता ही नहीं होता वो नाचते हैं तो उनके आसपास कोई नहीं होता, ना आदमी न और अउरत वो वाँ हो यह नहीं सकते, वो ऐसा नाचते हैं तो जब उन्होंने इस ने नृत्ति के बारे में सुना, जहां रस बह रहा है, तो वो देखना चाते थे, वो यमुना के तड़ पर पहुँचे, और वो नदी बार करना चाते थे एक नाविक ने, जो वहीं मौझूद था, उसने देखा, क्योंकि शिव एक भुरुष है, शायद, शायद नहीं, शिव ही धर्ती के सबसे फिट देव हैं, योग विद्या में, योग संस्कृती में कहते हैं, कि वो नौ फिट लंबे थे, इसकी वज़ा ये है, कि जो वे नीचे दक्षन की हो रहा हैं, दक्षन भारत में, तो कहते हैं, कि वो एक औसात औरत से दो गुने लंबे थे, तो आम तोर पर उस समय दक्षन भारत में, औरतों का कद साड़े चार से पांच फुट के बीच था, तो ये माना जाता है, कि वो साड़े आठ से नौ फुट के बीच थे, तो वे एक पुरुश हैं, पूरे पुरुश, परम पुरुश, तो नाविक उन्हें देखकर बोला, आप बहुत जादा ही पुरुश हैं, आप रास में ऐसे नहीं जा सकते, वहाँ बस एक ही पुरुश है, सिर्फ एक, वहाँ कृष्ण ही पुरुश हैं, इस तरह का आदमी वहां नहीं जा सकता, शिव बोले, तो अब मैं क्या करूँ, वह बोला, कम से कम औरतों के कपड़े पहन कर जाएं, वह बोले, क्या, मैं औरतों के कपड़े पहन कर जाऊं, वह बोला, वरना आप रास में नहीं जा सकते, तब वह बोले, अब मुझे औरतों के कपड़े कहा मिलेंगे, तब वह ना आपको अपने कपड़े देतेगी, आप उन्हें पहने और जाएं, रास में सही तरीके से हिस्सा लीजिए, एक स्त्री गुण की तरह, ना कि पुरश गुण की तरह. तो शिव ने नाविक की पत्नी के कपड़े उधार लेने का फैसला किया, जो उसने पहने हुए थे, मेरा मतलब वो एक गरीब परिवार था, शिव ने देखा कि ये दूसरे जोड़ी कपड़े भी नहीं है, उसने वो कपड़े पहनने के लिए कहा था, जो उस तरी ने पहने ह हुए थे, कहीं-कहीं बड़ी सुंदर पेंटिंग्स हैं, शायद ये मदुबनी पेंटिंग्स हैं, जिनमें एक, इनमें एक स्त्री का हाथ दरवाजे से बाहर है, और शिव ऐसे कपड़े ले रहे हैं, और रास में जाते हैं, ये कहानी कृष्ण के गुनगान करते हुए, ह ये प्रकृति, ये स्त्री गुन की सबसे बड़ी तारीफ है, समझे आप, ये स्त्री गुन की सबसे शांदार तारीफ है, स्त्री नहीं, स्त्री गुन, क्योंकि इस संस्कृति में हमने हमेशा समझा है, कि जीवन सिर्फ तभी सुंदर होगा, जब पुरुष और स्त्री आज हम ऐसी दुनिया बना रहे हैं, जिसमें स्त्रीगुण खत्म किया जा रहा है, आज सफल होने के लिए औरत को आदमी जैसा बनना पड़ता है, वरना कोई चांस नहीं है कि वो आज की दुनिया में सफल हो पाईगी, स्त्रीगुण का खून किया जा रहा है, आप देखे य पर बेवकूफ एक ही बात कर रहा है, एकौनमी, कहीं भी जाएं, एकौनमी का क्या हाल है, शैर मार्केट कैसा चल रहा है, कोई मोंसून के बारे में भी नहीं पूच रहा है सबी सिर्फ अर्थफ्यवस्था और शेयर मार्केट की बातें कर रहे हैं इसका मतलब पुरुष प्रकृति हावी हो गई है जीवन्यापन सबसे बड़ी चीज बन गई है एक सरल सी चीज एकॉनमी का मतलब क्या है? सिंपल, सर्वाइवल बस जीवन्यापन? जीवन्यापन के पेचीदा तरीके हाँ है ना? जीवन्यापन का प्रोसेस भोजन कैसे मिलेगा, ये कैसे करें, वो कैसे करें, कैसे कुछ बना लें ये जीवन्यापन हुआ घर बनाना, खाना, कपड़े पहनना थोड़ी खरीदारी करना ये जीवन यापन है ना अब हम बस जीवन यापन की ही बात कर रहे हैं क्योंकि स्त्री गुण काफी हद तक दूर कर दिया गया है कम से कम घरों में इसे रखें बाहर समाज में तो ये काफी हद तक खत्म है पुरुष गुण ही सब कुछ है तो आज क्रिष्ण जन्मास्ट में है यहाँ उनका संदेश ही ये है वो ये कह रहे हैं कि अगर समाज में स्त्री गुण नहो तो असल में जीवन भी नहीं होगा हम आदमी औरतों की बाते नहीं कर रहे हैं हम नर्मादा की बात नहीं कर रहे हैं हम दो मूल गुणों की बात कर रहे हैं, पुरुशगुन और स्त्रीगुन. तो कृष्ण का जीवन, स्त्री प्रकृती का उत्सव है. क्यूंकि पूरुशप्रकृती तो हर हाल में जाहिर होगी, यही उसका स्वभाव है, पर स्त्री प्रकृति को पोशित करना होगा, वरना वो खत्म हो जाएगी चट्टाने वैसे भी होंगी, पर फूल नहीं होंगे हमें उन्हें पोशित करना होगा है न? धर्ती पर चट्टाने वैसे भी होंगी, मौसम कैसा भी हो, तापमान कुछ भी हो चट्टाने हमेशा होंगी फूलों को देखभाल चाहिए देखभाल नहीं होगी तो कोई फूल नहीं बचेगा चट्टानों से आप कुछ बना सकते हैं फूलों से आप क्या बनाएंगे कुछ नहीं बात बस इतनी सी है कि जीवन में काम आना ही सब कुछ नहीं होता